Hello all, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science. तो आज हम बात करने वाले हैं Globalisation and Indian Economy के पहले टॉपिक की। इसके पहले हमने क्या किया, इंट्रोडक्शन वीडियो अच्छे से समझा था कि Globalisation क्या होता है, इस चैप्टर में हम लोग क्या करने वाले हैं, चैप्टर की थीम क्या है, चैप्टर आपके एनसीईआरटी में क्यों दिया हुआ है, आपको इस चैप्टर से क्या सीखना है, सब कुछ हमने इसके पहले वाले वीडियो में कंप्लीट किया। देखो, चैप्टर जब भी शुरू करो, जब भी चैप्टर को शुरू करो तो इंट्रोडक्शन वीडियो जरूर देखा करो, या एनसीईआरटी का जो पहला या दूसरा तीसरा पैराग्राफ आपका जो होता है, मतलब पहले टॉपिक के पहले पहले जो भी लिखा होता है ना, उसको पढ़ने की कोशिश और उसको समझने की कोशिश जरूर किया करो। उससे ना चैप्टर में इंटरेस्ट बनता है कि आखिर ये चैप्टर हमें क्या कहने वाला है, क्या बताने वाला है, क्या सिखाने वाला है। जब इस चीज के ऊपर हम ध्यान देने लगते हैं ना, तो हमारे मन में अलग ही चैप्टर के लिए इज्जत बढ़ जाती है कि अच्छा ये चीज सीखने को मिलेगी, ऐसा होगा तो समझेंगे। फिर आगे आगे इसके सारे टॉपिक्स हमको कनेक्टेड लगने लगते हैं, है ना। नहीं तो हम सिर्फ ऐसे रैंडम पढ़ते हैं कि अरे चैप्टर बाकी है, एग्जाम के लिए तैयारी करनी है, फटाफट फटाफट करा और फिर खत्म हो जाता है। तो चैप्टर जिस कारण से आपको इस उम्र में समझाने के लिए दिया होता है ना, वो चीज़ आप समझ ही नहीं पाते हो। थोड़े बड़े होते हो आपको रियलाइज ही नहीं होता, फिर पढ़ते हो तो किसी भाई बहन की किताब पढ़ते हो तो ऐसा लगता है अरे यार ये तो मेरे को पढ़ाया हुआ था, ये तो मेरे को समझ ही नहीं आया कभी, है ना। तो ऐसी चीज़ें आपके साथ में ना हो, इसीलिए हम वीडियोस भी इस तरीके से मैं बना रही हूँ और आपको समझाने की कोशिश करती हूँ हर वीडियो के साथ में कि किस कारण से आपको ये चैप्टर्स आपके एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। समझ में आई बात? तो इंट्रोडक्शन वीडियो जरूर देखना। अब हम बात कर लेते हैं हमारे पहले टॉपिक की, जो कि है production across countries. तो इंट्रोडक्शन में हमने क्या समझा था कि जो Globalisation है, यानी कि वर्ल्ड की अलग-अलग economics का एक दूसरे के ऊपर जो इंटरडिपेंडेंटनेस है, ये सारा कुछ किस कारण से है? क्योंकि आज से 10-20 साल पहले की भी अगर स्थिति हम देखें तो ऐसा कुछ था ही नहीं। जो भी था हमारी कंट्री में बन रहा था, हम लोग उसको यूज कर रहे थे, ज्यादा से ज्यादा कुछ सामान भेज रहे थे और उधर से कुछ सामान ले रहे थे, नॉर्मल सा। ऐसा नहीं था कि, आ, वहां पर कुछ डेवलपमेंट हुआ है या वहां पे कोई नई टेक्नोलॉजी आई है तो वो फट से आ जाए, जो आज के केस में होने लगा है, प्रेजेंट सिनेरियो में होने लगा है वाया इंटरनेट, है ना। तो पहले ये सारी चीजें नहीं थी। तो ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ जिसके कारण से ये सारा प्रोडक्शन जो है वो अलग-अलग कंट्रीज में होने लगा, चीजें जो है वो बदलने लगी, है ना। कैसे कंट्रीज एक दूसरे से जुड़ने लगी, बेसिकली ये वाली चीज को हम समझते हैं विद दिस टॉपिक। तो आज से 10 साल पहले अगर आप देखोगे तो, आज से 10 साल के थोड़े टाइम पहले भी आप देखोगे तो छोटे-छोटे फोन हुआ करते थे, है ना। और ट्रेड भी अगर इंडिया में देखें तो सिर्फ छोटी-छोटी चीजों का ही हुआ करता था, सिर्फ वहां से कुछ लोग आते थे यहाँ भेजते थे, यहाँ से कुछ लोग जाते थे वहां पे भेज देते थे। लेकिन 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 थोड़े समय पहले क्या होने लगा, एक नई चीज मार्केट में आई। क्या मार्केट में आई? एमएनसीज। एकदम हिला डाला ना। तो ऐसे करके एमएनसीज मार्केट में आई। अब ये एमएनसीज होती क्या है, फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो होती है मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस या फिर मल्टीनेशनल कंपनीज। तो ये क्या करती हैं बेसिकली, <clears throat> ये कंपनीज हैं, कुछ अलग नहीं है। आपकी कंपनी हो सकती है, मेरी कंपनी हो सकती है, या कोई भी कंपनी हो सकती है। तो ऐसा दिमाग में इनके आइडिया आया, कुछ इस तरीके से समझना, हम थोड़ा सा फ्लैशबैक लेते हैं जब एमएनसीज डेवलप होना शुरू हुई होंगी, है ना, तो वहां पे चलते हैं और सोचते हैं कि मैं एक एमएनसी की ओनर हूँ, बढ़िया से, है ना, तो वैसे हम सोचने की कोशिश करते हैं। तो फिलहाल अभी ये जो सिनेरियो है जिसमें हम थोड़ा सा फ्लैशबैक करके आए हैं, इसमें क्या हो रहा है, नॉर्मल से ट्रेड एक जगह से दूसरी जगह हो रहा है, सिर्फ ट्रेड एक जगह से दूसरी जगह हो रहा है, मतलब जो फाइनल प्रोडक्ट बन रहा है वही एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहा है और कुछ भी चेंज नहीं हो रहा या एक्सचेंज नहीं हो रहा, है ना। अब मैं कंपनी वाली हूँ, अब मैंने सोचा कि यार देखो ऐसा हो रहा है कि देखो कोई भी कंपनी होती है ना, तो सेटअप होती है, तो किस तरीके से सेटअप होती है, वो सोचती है कि अपने को ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मिल सके, है ना। तो अब मेरे को, मेरी एक कंपनी है, है ना, मान लो मेरी कोई सी, कोई सा शू का ब्रांड है या फिर कुछ भी है, है ना, तो मैं क्या सोच रही हूँ कि मुझे ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मिले। अब प्रोडक्शन तो मेरे को मेरी कंट्री में ही करना है, भले फाइनल गुड में एक जगह से दूसरी जगह भेजती रहूं, लेकिन प्रोडक्शन तो मुझे एक ही एक ही कंट्री में अभी करना है, है ना। तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ के लेबर ज्यादा भाव खा रहे हैं या तो, है ना, मतलब जितना सामान, जितना पैसा उनको मिलना चाहिए उससे वो ज्यादा डिमांड कर रहे हैं। गवर्नमेंट कुछ कुछ दिक्कतें क्रिएट कर रही है, या मार्केट मेरे शू मैन्युफैक्चर जो मैं कर रही हूँ उसका मार्केट मुझे ऐसा लगता है कि काश ऐसा हो कि मैं उस कंट्री में अपना सामान जो है वो सारा कुछ सेटअप कर लूँ तो मुझे ज़्यादा फायदा हो जाए, या मार्केट उधर का मिल जाए तो ज़्यादा फायदा हो जाए, या फिर कहीं दूसरी कंट्री में जहाँ सस्ते लेबर है, है ना, वहाँ पे मैं सामान बनवा लूँ तो मेरा फ़ायदा ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि मेरा पैसा बच जाएगा, है ना, तो वो डायरेक्टली प्रॉफिट मिलेगा ना मेरे को इस चीज़ से। मैंने ऐसा सोचा, तो फिर मैंने सोचा क्या करते हैं, चलो पैसा तो अपने पास में बहुत है, अपन ने अर्निंग तो बहुत कर ली है, तो चलो अपन प्रोडक्शन भी दूसरी कंट्रीज तक ले जाते हैं। मतलब मार्केट तो हमको दूसरी कंट्रीज का मिला हुआ है, है ना, <coughs> कि फाइनल गुड बनने के बाद में मैं क्या कर सकती हूँ, सामान तो अपना दूसरी कंट्री में भेज सकती हूँ, लेकिन अब मैं क्या करने की कोशिश करूं कि मैं मेरा जो प्रोडक्शन वाला काम है कि कहीं पे सामान असेंबल करना है या फिर ये सामान बनाना है या फिर उस सामान को ठीक करना है, ये सारा भी मैं अलग-अलग कंट्री में स्प्रेड कर दूं, कुछ इस तरीके से कि हर चीज मुझे चीपली अवेलेबल हो जाए और मैं ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न कर पाऊं। समझ में आ गई बात? तो बस इसी तरीके से एमएनसीज की कहानी शुरू हुई और उन्होंने मार्केट तो उनको ऑलरेडी मिला हुआ था क्योंकि फॉरेन ट्रेड तो होता था ना, लेकिन अब वो क्या करने लगी एमएनसीज, मेरे जैसे लोग एमएनसी वाले क्या करने लगे कि अपना प्रोडक्शन भी अलग-अलग कंट्रीज में करवाने लगे, है ना, मतलब मोर देन वन नेशन में प्रोडक्शन भी करवाने लगे। जो बीच वाला प्रोसेस होता है, फाइनल गुड के पहले वाला प्रोसेस होता है, वो भी बहुत सारी कंट्रीज में होने लगा। कुछ इस तरीके से होने लगा कि मान लो कहीं पे लेबर सस्ता मिल रहा है तो वहां पे मैंने लेबर वाला काम करा लिया, कहीं पे मुझे बातचीत करने वाले लोग मतलब जो कि कस्टमर केयर को संभाल सकते हैं वो अच्छे मिल रहे हैं, सस्ते में मिल रहे हैं, तो मैंने वहाँ पे अपना कस्टमर केयर सेंटर लगवा लिया। कहीं पे मुझे ट्रांसपोर्ट सस्ता पड़ रहा है या फिर कहीं कोई सा नेशन ऐसा पास पड़ रहा है जहाँ से सारे चीज़ हर जगह ट्रांसपोर्ट आसानी से हो सके, सस्ते में हो सके, तो वहाँ से मैंने सारा कुछ सामान वहाँ पे भेजना शुरू कर दिया और वहाँ से सारा कुछ ट्रांसपोर्ट करवाना शुरू कर दिया, है ना। तो हर जगह से मेरा थोड़ा थोड़ा पैसा बचा, तो वहाँ से मेरा प्रॉफिट ज़्यादा अर्न होने लगा as compare to the situation when production में सिर्फ एक ही कंट्री में करवाती थी, तो कोई ये भाव खा रहा है, कोई ये भाव खा रहा है, कोई ट्रांसपोर्ट में दिक्कत दे रहा है, कोई कुछ दिक्कत दे रहा है, तो मेरे को सब लोगों को उनकी मुंह जबानी भाव जो है वो पैसा देना पड़ता था, तो मेरा खर्चा ज़्यादा हो जाता था ना, प्रॉफिट नहीं बनता था। तो अब मैंने प्रोडक्शन भी बढ़ाना शुरू कर दिया। समझ में आई बात? एक एक करके चीजों को अपनी एनसीईआरटी के हिसाब से समझ लेते हैं। Until the middle of twenty century, ये मैंने पूरा आपको हिंदी में समझाया है ना। अब इस चीज को तरीके से शब्दों के साथ, मतलब ये अपनी भाषा में अपन ने चीजों को समझ लिया है ना, अब शब्दों में एग्जैक्ट तरीके से हम अच्छे से समझ लेते हैं कि मिडिल ऑफ ट्वेंटीथ सेंचुरी, मतलब ट्वेंटीथ सेंचुरी के बीच बीच तक में भी जो अपना नाइनटीन फिफ्टी समथिंग अराउंड की अगर हम बात करें तो उसमें क्या हो रहा था, प्रोडक्शन जो है वो ऑर्गेनाइज्ड कहाँ था, विद इन कंट्री था। प्रोडक्शन जो होता था वो विद इन कंट्री होता था। नेशंस या कंट्री में अगर कुछ शेयर, शेयर भी होता था तो वो क्या होता था, फाइनल प्रोडक्ट शेयर होता था, या मटेरियल या फूड स्टफ या फिनिश्ड गुड। प्रोडक्शन शेयर नहीं हो रहा था। क्या शेयर होता था, फिर से बता दे रही हूं, फिनिश्ड प्रोडक्ट शेयर होता था सिर्फ। समझ में आई बात? Colonies such as India exported raw material and food stuff and imported finished good. India जैसी कॉलोनीज क्या करती थी कि अपने यहाँ पर भी कुछ इंपोर्ट करवाती थी फिनिश्ड गुड और यहाँ से भी रॉ मटेरियल भेजा करती थी। प्रोडक्शन नहीं शेयर हो रहा है, क्या शेयर हो रहा है, बाय मिडिल ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी तक फिनिश्ड गुड्स शेयर होता है या फिर रॉ मटेरियल शेयर हो रहा है और कुछ भी चीज का अलग से ट्रेड नहीं हो रहा। लेकिन trade at that time, trade was the main channel connecting countries, अलग अलग कंट्री को सिर्फ ट्रेड ही कनेक्ट करता था। लेकिन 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 क्या हुआ, एमएनसी सीन में आई थोड़ी समय बाद, क्या सीन में आई, multinational companies emerge on the scene, एकदम बढ़िया से मार्केट में इमर्ज हुई। और फिर क्या होने लगा, क्या होती है मल्टीनेशनल कंपनीज, इसकी डेफिनेशन हम समझ लेते हैं। MNC is a company that owns और control production in one और मोर नेशन। क्या कंट्रोल कर रही है, प्रोडक्शन कंट्रोल कर रही है। इस चीज को लेकर बिल्कुल भी डाउट में मत रहना, मैं फिर से क्लियर कर देती हूं कि पहले, पहले वाली स्थिति को लो और अब वाली स्थिति को लो। पहले वाली स्थिति में क्या होता था, चीजें शेयर होती थी, चीजें एक्सचेंज होती थी, फॉरेन ट्रेड होता था, लेकिन सिर्फ फिनिश्ड गुड्स में फॉरेन ट्रेड होता था। मतलब कोई सा सामान बन गया है, जैसे जूता बनाना है, है ना, ब्रांड में बन गया, डब्बे में पैक हो गया, अब वो डब्बे शेयर होंगे, है ना। लेकिन अब मल्टीनेशनल कंपनीज के आने के बाद में क्या होने लगा, कि यहाँ पे कंपनी बैठी है, किसी कंट्री में वो लेदर बनवा रही है उस शूज का, किसी कंट्री में उस लेदर को टाई करवा रही है, किसी कंट्री में उसका सोल बनवा रही है, किसी कंट्री में जो है वो लेबर कुछ और काम कर रहा है, किसी कंट्री में जाके फिर क्या हो रहा है, सारे के सारे सामान पैक हो रहे हैं और फिर किसी दूसरी कंट्री से ट्रांसपोर्ट हो रहा है। समझ में आई बात? तो एमएनसी के आने के बाद में प्रोडक्शन अलग-अलग कंट्रीज में होने लगा। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं। एमएनसीज का ये रोल है। MNC setup offices and factories for production in regions. कहां कहां पे शेयर करते हैं या फिर कहां कहां पे ऑफिसेज बनाते हैं एमएनसीज, जहां पर उनको चीप लेबर मिल सके और दूसरे रिसोर्सेज भी चीपली अवेलेबल हो सके। This is done so that cost of production is low and MNCs can earn greater profit. तो हमारे दिमाग में जो सवाल है कि आखिर ये एमएनसीज अलग-अलग जगह ऑफिसेज सेटअप कर रही है, इतनी जगह प्रोडक्शन बना रही है, तो इससे क्या फायदा? मतलब ऐसा क्या कि हमारे पास में पैसा है तो चलो वेस्ट करें। वेस्ट नहीं कर रहे हैं, अलग-अलग जगह प्रोडक्शन बढ़ा के अपना पैसा बचा रहे हैं, क्योंकि जहां पे जैसे कि चाइना है वहां पे चीप लेबर मिल सकता है तो लेबर का काम वहां से करवा लिया है ना, कहीं पे ट्रांसपोर्टेशन जहां से सब दूर पास पड़ सकता है तो वहां पे ट्रांसपोर्टेशन करवा लिया है ना। तो इन चीजों से क्या होता है, थोड़ा पैसा यहाँ से बचा, थोड़ा पैसा यहाँ से बचा, और कनेक्टेडनेस भी हुआ कंट्री में, अलग-अलग कंट्री का मार्केट भी मिला, तो इससे काफी प्रॉफिट होता है। Consider an example of spreading of production by an MNC. एक एग्जांपल देती हूँ, इससे आपको और अच्छे से चीजें क्लियर हो जाएंगी कि किस तरीके से एमएनसी जो है वो अलग-अलग जगह पर क्या करती है, अपना ऑफिस जो है वो सेटअप करती है और उससे क्या फायदा होता है। जैसे कि एक पर्टिकुलर एमएनसी है जो क्या करती है, आ, अपने इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स और, आ, डिजाइन जो है वो कहाँ पे करती है, रिसर्च सेंटर में बनवाती है इन यूनाइटेड स्टेट्स। ठीक है, क्या कर रही है, यूनाइटेड स्टेट में रिसर्च सेंटर में उनका जो भी सामान है उसकी प्रोडक्शन और डिजाइन जो है वो करवा रही है। ठीक है, चाइना में वो क्या कर रही है, then has the components manufactured in China. कहाँ पे, जैसे डिजाइन वगैरह यूके में बनवा लिया, अब चाइना में उस डिजाइन के अकॉर्डिंग सामान को मैन्युफैक्चर करवा लिया। ठीक है, क्योंकि चाइना क्या कर रहा है, चीप मैन्युफैक्चरिंग लोकेशन जो है वो अवेल करवा रहा है। ठीक है, मेक्सिको और ईस्टर्न यूरोप में यही कंपनी क्या कर रही है, these are then shipped here and the products are assembled and then finished goods are sold all over the world. अब जैसे डिजाइन यूके में करवाया, चाइना में सारा कुछ मैन्युफैक्चर करवा लिया, और फिर ये जो सारा अलग-अलग अलग-अलग टुकड़े में सामान चाइना में मैन्युफैक्चर कराया है, ये सारा का सारा सामान कहाँ कहाँ पे भेजा, मेक्सिको और ईस्टर्न यूरोप वाली कंट्रीज में भेज दिया। वहां पर ये सारे सामान को असेंबल करवाने का काम किया। यहाँ ऐसा क्यों किया, यहाँ से क्या फायदा है, यहाँ इसलिए है क्योंकि मेक्सिको और ईस्टर्न यूरोप से क्या होता है, मार्केट जो है वो काफी ज्यादा क्लोज है ऑफ यूएस एंड यूरोप। तो अच्छा है ना कि मार्केट जहां क्लोज रहेगा तो वहां पे इक्विपमेंट असेंबल करवाओ और वहां से सारा सामान भेजो। अगर चाइना में ही असेंबल करवा लेंगे, बनवाने के बाद में वहीं पे असेंबल करवा लेंगे, तो वो असेंबल जो सामान पूरा हो जाएगा, असेंबल मतलब पूरा सामान जब जुड़ जाएगा, जैसे नट बोल्ट है ये सारा कुछ सामान करके बड़ा सा सामान बना लिया, उस बड़े से सामान को अगर दूर तक भेजना है तो ज्यादा पैसा लगेगा। वहीं टुकड़े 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 वाले सामान को भेज दो पहले, फिर एक जगह असेंबल करवा लो, ऐसी जगह पे असेंबल कराओ जैसे मार्केट पास है, तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बच जाएगी ना, है ना। तो ये ये वही जगह है जहां पे ये सारा काम जो है वो करवाया जा सकता है। और इंडिया में उसी कंपनी ने क्या किया, meanwhile the company's customer care is carried out through call centres. India में कॉल सेंटर्स उसी कंपनी ने बनवा लिए। क्यों बनवाए, यहाँ से क्या फायदा? क्योंकि इंडिया में ऐसा यूथ है जो अलग-अलग लोगों से क्या कर सकता है, अच्छे से बातचीत कर सकता है, इंग्लिश स्पीकिंग यूथ अच्छा है, लोगों से कनेक्ट कर सकता है। साथ ही में इंडिया में इंजीनियर्स काफी अच्छे हैं जो टेक्निकल प्रॉब्लम्स को समझ सकते हैं और उसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो देखो कितनी चीजें अलग हो गई। अगर वही एमएनसी जो ये सारा कुछ काम कर रही है वो सिर्फ एक ही कंट्री में अपना सारा कुछ सेटअप रखेंगी तो हो सकता है उसको अच्छी क्वालिटी में ये सारी चीजें, ये सारे काम ना हो, साथ ही साथ में उसको फायदा भी ना हो, पैसा एक्स्ट्रा लग जाए। वहीं ये सारे काम इस कंपनी ने क्या किया, इस एमएनसी ने क्या किया, अलग-अलग कंट्री में अपनी सुविधा के अनुसार ऑफिस से सेटअप कर दिए। तो उससे क्या हुआ कि काफी सारा पैसा भी बच गया और अच्छी तरीके से अलग-अलग जगह पर काम होने लगा। समझ में आ गई बात। India, meanwhile, the company's customer care is carried out through call centers because highly skilled engineers, English speaking youth are there. समझ में आई बात या नहीं समझ में आई? क्लियर है? तो इससे हमको क्या समझ में आता है, ये जो टॉपिक हमें कह रहा है production across countries, कि कंट्री में अलग अल, मतलब एक एमएनसी है, है ना, उनका बहुत सारा काम है, तो उस बहुत सारे काम को अलग-अलग कंट्रीज में सेटअप कर दिया गया। ठीक है, इतना क्लियर हुआ, ये टॉपिक आपको ये बताना चाह रहे हैं और इस एग्जाम्पल से हमने समझ लिया। अब ये अलग-अलग प्रोडक्शन जो अलग-अलग कंट्रीज में होने लगा है ना, तो यहाँ पे सवाल आता है हमारे दिमाग में कि इससे और क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, या फिर जब आ, अलग-अलग कंट्री में जो है वो काम जमेगा तो वहां के लोग किस तरीके से इसमें अपना रोल प्ले करेंगे, है ना, किस तरीके से इंटरलिंक होंगे, क्या-क्या चेंजेस आएंगे, ये सारी चीजें हमारे दिमाग में आनी चाहिए, सवाल हमारे दिमाग में होना चाहिए। तो बिल्कुल चिंता मत करो, आपका जो अगला टॉपिक है ये इसी के बारे में आपको बात करता है और इसी के बारे में आपको समझाता है। तो ये Globalisation की सबसे पहली स्टेप है कि किस कारण से Globalisation होता है, है ना। तो एमएनसीज की मदद से Globalisation हुआ क्योंकि एमएनसीज ने प्रोडक्शन अलग-अलग कंट्रीज में सेटअप करना शुरू कर दिए। अब इसका इंपैक्ट क्या है, क्या है सारा कुछ, ये हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में और समझेंगे कि क्या-क्या चीजें जो है वो होती है इसके कारण से, प्रोडक्शन अलग-अलग जगह सेटअप होने के कारण से। तो ये बेसिकली ये वाला जो वीडियो था ना, ये आपको बताता है कि रीजन क्या है Globalisation का, ऐसा क्या हुआ कि Globalisation होने लगा या ऐसा क्या हुआ कि प्रोडक्शन अलग-अलग कंट्रीज में सेटअप होने लगा। तो ऐसा क्या, उसका सवाल, उसका जवाब ये है कि एमएनसी ने सोचा कि जो काम अपना एक कंट्री में होके महंगे में हो रहा है वही काम क्यों ना अलग-अलग कंट्रीज में सेटअप कर लो ताकि हमारा प्रॉफिट जो है वो ज्यादा से ज्यादा बच जाए। समझ में आ गई बात। ये था आपका production across countries वाला वीडियो। आई होप टॉपिक अच्छे से क्लियर है, नोट्स आपने बना लिए हैं।
सब कुछ सब कुछ सब कुछ आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन या वीडियो मिस ना कर जाएं। सब कुछ आपके लिए अवेलेबल है, एक एक करके हम सारे वीडियोस कंप्लीट करेंगे। इन सारे चैप्टर्स के वन शॉट वीडियोस भी आपके लिए अवेलेबल है, तो अगर आपको एक साथ सारी चीजें पढ़नी है तो आप वैसे ही पढ़ सकते हो। टॉपिक वाइज चीजों को समझना है तो वो तो आपके पास में आ ही रहा है। मैप वर्क भी हमारे सारे कंप्लीट है, अच्छे से वीडियो देखिएगा और अच्छे से अपनी पढ़ाई कीजिएगा, चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको लाइफ में ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से काम आए, समझ में आए और आप भी अपने आसपास के लोगों को समझा पाएँ। मिलते हैं अगले वीडियो में।